जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस्समिद जैन YouTube चैनल और दोस्तो एप में दोस्तो बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे है तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो Self Study Classes इस प्रकार से जब आप Play Store से करते हैं तो यह आपका वेल जो है आईकन उसमें लगा हुआ है तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है तो दोस्तों हम देखें कि Play Store में आपको इस प्रकार से देखेगा यह Self Study Classes एप देखने बाला है यह Image उसमें डली है यह आईकन यह Logo उसमें डला है अब दोस्तों इसको Install करना है यहां से आप Install करेंगे ठीक है अब Install करेंगे तो बहां पर आपको Number मांगेगा Gmail Number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप Register करके आँगे बढ़ेंगे आपका पहला प्रस्न है कि अर्थ सब्द का आज से नहीं है तो अर्थ का आज से क्या नहीं है चार बिकल्पें आपके सामने धन निमित प्रियोजन या फिर सब्द तो अर्थ का आज से क्या नहीं होता साथियो यह हमें बतानी है यहां पर तो चार बिकल्पें से जल्दी स से चेहन करेंगे सबी लोग और राइट आपका अंसर हो जाएगा नहीं है पूचा है तो नहीं है होता है सब्द अर्थ का आस सब्द नहीं होता अर्थ का आस निमेत धन निमेत प्रियोजन ये तीनों होते हैं लेकिन ये चार यानिकी सब्द नहीं होता ठीक है इसको याद र लोग और आग्या की हम क्या कर देते हैं क्या कर देते हैं लिको कमेंट में पटाक से आग्या का बिलोम वो लिस्तर आग्या की हम अबग्या कर देते हैं अबग्या आग्या मिली थी लेकिन हमने क्या कर दी अबग्या तो हमारा आग्या का जो बिलोम होगा वो चार नंबर बिल है साथ यो इला रीला एला या फिर अरीला कौन सा हो जाता है जहरीला में और आपने चैन किया है सर कि जहरीला में हो जाएगा इला प्रत्य इला यानि कि एक नमबर ठीक है जहर कोई सब्द है और इसमें इला प्रत्य लगा दिया तो बन गया सब्द क्या जहरीला तो ईला प्रत्य आपका एक नंबर बिलकुrhों जायगा, ठीक है, एक नंबर, फिर पूछा जाता है कि सहडोल जिले में बोली जाने बाली, प्रमुक बोली कौन सी है, दोस्तों, सहडोल जिला में, और यह जो सहडोल है, सहडोल, इ Barbot कहा आता है, आपका पठार में यह सहडोल आता है तो यहाँ पर कौन सी बोली बोली जाएगी और आपने बिल्कों सही चैन किया है कि सरे बगेल कंड के पठार में आता है तो यह बगेली बोली यहाँ पर बोली जाएगी यानि कि तीन नमबर आपका यहाँ पर बगेली बिल्कों सही हो जाएगा ठीक है ये अबदी बगेली च्छतीस गड़ी ये पूर्वी हिंदी के अंतरगत आती है अबदी बगेली और च्छतीस गड़ी है ना ये बगेली पूर्वी हिंदी के अंतरगत आती है ये भी आपको चैन करना है next है मोहन ने चोर को पीछे से पकड़ लिया बाग कैसा है मोहन ने चोर को पीछे से पकड़ लिया यह बाग का हमें बताना है कैसा बाग कमाना जाएगा इस्थान बोदक माना जाएगा या फिर दिसा बोदक है कौनसा बोदक है दोस्तो चैन करें और आपने बिल्कुस साही चैन किया है कि सर एं मोहन ने चोर को पीछे से पकड़ दिया पीछे यानी की दिसा है कोई तो यह दिसा बोधक है दिसा बोधक यानी तीन नमबर आपको बिल्कुस सही हो जाएगा ठीक है तीन नमबर नेक्ट है अंगारे फाकना मोहावरे का अर्थ क्या है इन मोहावरे को हमें प्रैक्टिस करना है जितनी जादा आप प्रैक्टिस करोगे मोहावरे उतनी जादा आपको किरियर होंगे ठीक है तो अंगारे फाकना इस मोहावरे का अर्थ क्या हो जाता है ऐसा काम करना जिसका फ किया है कि ऐसा काम करना जिसका फल बोरा हो यानि कि अंगारे फाकना है ना इसका अंगारे फाकने का देखो इसका अर्थ एक नमबर बिलकुस सही है जो बिलकुल अलग है है ना एक नमबर आपका बिलकुस सही हो जाएगा फिर आप से पूछा जाता है दोस्तों कि राम ने आ राम ने आसानी से सिव धनुस तोड़ दिया ये आपका बिधान बाचक बाक माना जाएगा तीन नमबर आपका बिलकु सही हो जाएगा ठीक है तीन नमबर ये बिधान बाचक है काली मिर्च पद में कौन सा समास है दोस्तों हम पढ़ते ना लाल मिर्च काली मिर्च मिर्च बड़ी तेज है पढ़ते ना पनलोग मिर्च बड़ी तेज है और काली मिर्च पद में समास बताना है बहुबरही समास होगा दिगू समा याफिर रभंधे समास क्या हो जाएगा कि मिर्च की विसेश्था बता रहा रहा शर्रा सब्सक्राइब फिसक्षे क्या स्था Congratulations किरमा के नौ में एक्षा, आप लोगों की एक्षा होती है, अब एक्षा का परयाब आची क्या माना जाएगा, उसे और क्या कहते है एक्षा को, किसोर सिंग जी, सपना कुस बाहा, एक्षा सब्द का परयाब आची हमें चेहन करना है, एक्षा को क्या कहा जाता है, अकांचा, इहा इपसा या फिर उक्तसभी तब आपने चेहन किया है कि सरे का एक्छा को अकांचा भी कहा जाता है इहा भी कहा जाता है और इपसा भी कहा जाता है यानि कि उक्तसभी और तीन नमर आपका बिल्कु सही होगा तीन नमर ठीक है अकांचा इहा और इपसा ये तीनों कहा जाता है और तीनों आपका बिल्कु सही है ठीक है ये नेक्स्ट आपका है चोर्टी है गोर्टी या चोर्टी अहीर की पंग्ती किसकी है ये पंग्ती में कौन सा लंकार है ये बताना है चोर्टी है गोर्टी या चोर्टी अहीर की पंग्ती में कौन सा लंकार ह कौन सा लंकार हो जाएगा एक दोस्तो अपन निकल पढ़ाता बिध्याधन अर्थी है ना बिध्याधन अर्थी पढ़ाता इसमें पतानी कैसे मैंने ब्रद्धी संदी आपको बता दिया बिध्याधन अर्थी इसमें तो आपकी दीर की संदी है दीर की संदी है ना इसको सुदार लेना अगर आप कल की किलास में थे तो ठीक है बिध्याधन अर्थी बिध्यार्थी में आपका दीर की संदी होता है ठीक है ये चीज़ अब आपको बताने अनुपरास अलंकार इसमें चोरटी है गोरटी या छोर्टी अहीर की यहाँ पर आपका अनुप्रास हो जाएगा अनुप्रास यानि कि दोस्तों आपका एक नम्मर हो जाएगा चोर्टी है गोर्टी या छोर्टी अहीर की अनुप्रास अलंकार के भी कई भेद होते हैं दोस्तों कई भेद होते हैं अनुप्रास के अनुप् आपका यहां पर सही होगा एक नमबर अनुप्रास ठीक है अनुप्रास की भेद भी अपन को पढ़ना है है ना अब आपको बताना है कस्टोडियन का हिंदी पारिवासिक सब्द क्या होता है प्रभासक होता है बिभासक होता अभी रक्षक होता है है ना हम बोलते ना कस्टड जिसे अगर बोलें तो हम custody में हैं यार है ना वो है इसका custody अभी रख्चक नियंत्रक प्रिभासक या फिर प्रिभासक और प्रश्न किर्मा की 11 में बताना है आसू जी उत्तर क्या हो जाएगा उत्तर होगा आपका क्या अभी रख्चक अभी रख्चक यानि की तीन नंबर ठीक है तीन नंबर स्री नंबर आपका सहिए ठीक है अभी रख्चक सेस सब्द है संकर तत्सम तदभाव या फिर देशज सेस सब्द बताना है सेस है ना अपने बोलते ना सेस नांग सेस फल अब यह सेस दे दिया गया यहाँ पर और यहाँ पर बताना है हमें कि सेस सब्द कैसा है संकर है तत्सम है देशज है तदभाव है कि कैसा माना जाएगा और आपने चैन किया है सेस सब्द को और सेस सब्द आपका बिल्कु सही होगा यह कैसा है तत्सम तत्सम यानि कि आपका टू नंबर है वो बिल्कु सही है ठीक है एस को मारी धाकर बिनर और टू नंबर आपका बिल्कु सही है निरोग निरोग में कौन सी संदी है निरोग नीरोग में संदी का चैन करना है राज का पाडिया जी सरीता जी प्रश्न किरमांक अपना तेरा है और नीरोग में संदी बतानी है तो इसमें हो जाएगी आपकी कौन सी संदी बिसर्ग संदी है ना ने है धन रोग बरावर होगा नीरोग नीरोग यानी चार नमबर आपका बिसरग संदी बिलकुँ सही हो जाएगा ठीक है बिसरग नेक्टर मद्दप्रदेश से प्रकास साहित्यक पत्रीका का नाम क्या है अक्छरा आजकल आलोचना या फिर कथा तो प्रश्न किरमाग 14 में मद्द प्रदेश से प्रकास साहित्यक पत्रिका का नाम बताना है और साहित्यक पत्रिका की जब भी बात आती है दोस्तों तो यह जो अक्षरा है अक्षरा अक्षरा है ना यह आपका सही होगा एक नंबर अक्षरा प्रकास्यत होती है कहां से, मद्रदेश से इए नंबर आपका बिल्कु صई हो जाएगा, ठीक है, रवीना पर्मार जी, सरीटा जी, अक्षरा पत्री का कहां से प्रकास्यत होती है, मद्ध प्रदेश से अब आपको बताना हजारी परसाद दुबेदी उपन्यासकार हैं ललत निबंदकार हैं समालो चक हैं या फिर सबी हैं हजारी परसाद दुबेदी के बारे में आपने पड़ा होगा इनके दोस्तों तीन ग्रंत बहुत ही महदपूर हिंदी साहित का आदि हजारी परसाद दुबेदी की वो है असोक के फूल है ना असोक के फूल यह भी पूची जाती है और सिरीज के फूल भी हजारी परसाद दुबेदी की है असोक के फूल भी हजारी परसाद दुबेदी की रचना है लेकिन एक पूची जाती है रेती के फूल रेती के फूल दिनकर जी की रचना है, रेती के फूल दिनकर जी की है, सिरीज के फूल हजारी परसाद दुवेदी, असोक के फूल हजारी परसाद दुवेदी, और हजारी परसाद दुवेदी जो माने जाते हैं, वो उपन्यासकार भी हैं, ललत निवंदकार हैं, समा लोचक भी हैं, है ना ये माने जाती हैं दोस्तों तो इनको याद रखेंगे हजारी परसाथ दुबेदी को ब्रज बोली आती है तो किसकी अंतरगत आती है ये बोली से भी आपके question एक हर exam में बनते बोली है ना और मैंने आपको याद भी करवाया था कोड से कानों के खड़ी बुंदेली ब्रज भान हरी के पास पस्चमी हिंदी की जो बोलिया होती है दोस्तों वो कौन कौन सी होती है पस्चमी हिंदी की कानों के खड़ी बुंदेली ब्रजभान हरी के पास तो पश्चमी हिंदी के अंतरगत आती हैं दोस्तों यह ब्रजबोली यानि कि आपका जो D नंबर है चार नंबर है वो आपका सही हो जागा ठीकlets ना चार नंबर जैसे बात करने ब्रज खड़ी बुली खड़ी बोली भी आपकी आती है ठीक है और कन्नोजी भी आती है सी के अंतरगत कन्नोजी हर्यान भी भी आती है सी के अंतरगत ठीक है और बुंदेली भी आती है बुंदेली भी आपकी पस्चमी हिंदी के अंतरगत आती है ठीक है तो यह पांच बोलियां है जो पस्चमी नीद, सौपन, प्रचन, प्रकट, तब आपको चैन करना है कि बिलोम सब्दियोग में कौन सा नहीं है, और यहाँ पर हमने देखा कि नीद और सौपन, यह बिलोम नहीं है, है ना, बिलोम है क्या, बोली सर्वो तो नीद में सौपन आ जाते हैं कभी-कभी, लेकिन यह बिलोम नहीं होते, यह बिलोम सब्दियोग में नहीं है, यानि तीन नमबर आपने बिलकु सही चैन किया है, तीन नमबर, ठीके, अब अगला कोस्चन है, आपका सुद्ध बाग का चैन करना है, अभंग एक परकार का मराठी चंद है, आपका निवेदन करता, या फिर आपका क्या सही इसमें, इसमें आपका सही है, बकील ने कागजों की जाच की, यानि कि जो चार नमबर है आपका, वो बिलकु सही हो जाएगा, चार नमबर, ठीके, चार नमबर आपने जो चैन किया है, वो बिलकु सही है, बकील ने कागजों की जाच की, यह आपका सुद्ध कमाना जाएगा, D Next is सुद्द सब्द है, तो सुद्द सब्द इसमें कौन सा है, Лाला बाना केके दुवएदी जी, दिसानी सुद्द सब्द बताना है, आकांचा आकांचा, परिस्तिति अमावस्या, या फिर अवनती हमने सब्द सुद्दी बहुत सारी चीज़ें पड़ी है बहुत पड़ी सब्द सुद्धी है ना बहुत अभ्यास किया है और यहाँ पर सब्द सुद्धी आपसे पुछ लिया गया तो आपका जो आकांचा है आकांचा है ना जो अपनी एक्छा होती ना एक्छा का परियावाची क्या होती आकांचा होती है एक्छा का परियावाची आकांचा और आकांचा ये सुद्व सब्द माना जाएगा फिक है ये नंबर आपका बिलकों सही है सुनील कुमार जी ये नंबर next छे समुच्चारत बिनारतक सब्दियोग में नहीं है तो कौंसा नहीं है इतर इत्र उद्धार उद्हार कंकाल कंगाल मित्र बित्र कौनसा समुच्चारत भिनार तक सब्दियोग में नहीं है यह बतानी है आपको है ना निरन एहरवाल जी प्रश्न किरमां के 20 में और 20 में आपका बिल्कुस सही आंसर होगा मित्र बित्र यह नहीं माने जाएंगे मित्र बित्र चार नमबर यह समुच्चारत भिनार तक नहीं है और चार नमबर आपका बिल्कुस होगा ठीक है फिर आपसे पूछा जाता है जमीन आस्मान एक करना मोहावरे का आस्त क्या है बहुत हल्चल मचाना अत्यादिक प्रियास करना दुनिया चान मारना या फिर उक्तिसभी यानि कि एक का उत्तर आपका क्या हो जाएगा जमीन आस्मान एक करना मोहावरे का आस्त क्या है और यहाँ पर आपका बिल्कुस सही है उक्तिसभी यानि चार नमबर ठीक है जमीन आस्मान एक करना मौहावरे का जो आस है वो बहुत हलचल करना ये भी है अत्याद एक प्रयास करना ये भी है दुनिया चान मरना ये भी है है ना तो चार नमर आपका बिलकुल सही हो जाता ठीक है चार नेक्स्ट आपका नकुल सब्द का अर्थ नहीं है तो क्या नहीं है कुल रहत सिव नेवला या फिर कौनते नहीं है मूच्छा गया दोस्त अर्थ नहीं है तो D नंबर सब्द का अर्थ पूछा गया अर्थ तो चान नंबर आपका सही हो जाएगा ठीके फिर उभिया लंकार भेद है सब्दा लंकार और अर्था लंकार का सब्दा लंकार और अर्था लंकार में से किसी का नहीं सब्दालंकार का या अर्थालंकार का तो अलंकार किसका भेद है आपने पढ़े होंगे दोस्तों अलंकार के भेद बोलिस्तर एक सब्दालंकार होता है एक अर्थालंकार होता है ठीके और एक होता आपका अलंकार तो ये तो अलंकार का भेद होता है ना तो ये सब्दा लंकार का भेद है ना ही ये अर्था लंकार का भेद है ये उभ्या लंकार अपने आप में अलग है तो आपका टू नंबर यहाँ पर बिल्कुत सही होगा प्रश्ण किरमांग तीन में है ना बी नंबर ठीके अब आपको बताना है आटो मेशन का जो हिंदी पारिवासिक सब्द होगा स्वाचालन मौटर सम्मंदी स्वायत संस्थान या पिर स्वायत तंत्र तो ये चैन करना है दोस्तों आपको प्रश्ण किरमांग चार में आटो मेशन का हिंदी पारिवासिक सब्द क्या होता ह और आपने बिल्कु सही चैन किया है कि आटो बोलते हैं हम आटो पिले बोलते हैं आटो पिले है यह तो यानि कि स्वाचालन है यानि कि एक नम्मर आपका बिल्कु सही है ठीक है एक नमबर आपका सही है अब आपको बताना है उन्मूलन का बिलॉम सब्द क्या है उन्मूलन उन्मोचन, रोपन, मोचन या फिर उन्मोख उन्मूलन का बिलॉम क्या हो जाता है अपन बोलते ना गरीबी उन्मूलन, यानि की गरीबी हटाओ, बोलते तो उन्मूलन का भिलोम हमें बत चयंन करना है यहाँ पर, रोपन, रोपन भुबन भावा तो नहीं, है ना मोचन, उन्मोक या फिर उन्मोचन, तो प्रश्न किरमांग 5 में आपका बिलोम बताना स्वरी बिलोम बताना तो रोपड ही है उन्मूलन का रोपड हो जाएगा है ना रोपड यानि की B नमबर B सही है B ठीक है प्रश्न किरमांग 5 में बिलोम बताना था इसलिए रोपड आपका बिलको सही है है ना उन्मूलन का रोपन बी नमबर ठीक है अब आपको बताना है सत्य ब्रत पद में समास है तो बताना है सत्य ब्रत पद में कौनसा समास है बहुब्रही समास तत्प्रोष समास द्वंद समास या फिर उक्त सभी सत्य ब्रत पद में समास बताना है आप अपने बिकल्प का चैन करेंगे कौनसा सही होगा सत्य ब्रत तब आपका बिलकुछ सही आंसर होगा दोस्तो सत्य ब्रत पद में समास पूछा गया तो कौन सा होगा कौन सा हो जाएगा यहां पर तो उत्तर दिया उक्त सभी सत्य ब्रत सत्य है सत्य के लिए ब्रत सत्य के लिए ब्रत सत्य और ब्रत है ना सत्य के लिए ब्रत और सत्य और ब्रत ठीक है तो यहां पर आप उपर युग सभी लगा दिना पहलाल मैं इसको समझ के भी बताऊंगा प्रशने किरमांग 6 में ठीके छे वाला अंगला आपको बताना नई या एक सब्द में प्रत्य है साथ का उत्तर बताना साथ का नई या एक सब्द में प्रत्य एक है एक है या एक है या एक है या फिर एक है या प्रशने किरमांग 7 मे बताएंगे नई या एक सब्द में प्रत्य कौन सा है और नई या एक सब्द में जो प्रत्य होगा वो होगा एक प्रत्य है एक यानि की एक नमबर ठीक है एक नमबर आपका बिल्कुछ सही हो जाएगा नई यायक एक होगा ना तो एक आपका बिल्कुछ सही है वो सत्य ब्रत्य बाला में बताओंगा आप तत्प्रोष होगा वैसे है ना बिल्कु सही यदि भाए आता तुम्हे चला जाता बाक कैसा है आग्या सूचक बाक है एक्चा सूचक है, बिधान बाचक है, संकेत आरतक है यदि बहे आता, तो मैं चला जाता, बाग कैसा है प्रश्न किरमांग आठ में यदि बहे आता, तो मैं चला जाता, यहाँ पर संकेत आरतक बाग कहे यानि की चार नमबर संकेत आर्थक बह आता तो मैं चला जाता यहाँ पर संकेत दिया गया तो संकेत आर्थक आपका बिल्कुस सही होगा प्रत्विराज रासो में आपको बताना है प्रत्विराज रासो है क्या है उपन्यास है महाकाब है खंड काब है या प्रनाटक है और आपको पता है कि ये जो प्रत्विराज रासो है ये हिंदी का प्रिथम महाकाब माना जाता है प्रिथम तो टू नम्मर आपका बिल्कुँ सही है ठीक है हिंदी का प्रत्थम महाकाब है प्रतिविराज रासो इसकी रचनाकार कौन है चंदर बरदाई चंदर बरदाई है ठीक है इसको याद रख लेना ठीक है अब आपको बताए नारी सब्द का पर्यावाची है तो क्या है नारी यानिकी दस का अंसर बताना है नारी सब्द का पर्यावाची भागी निका मादा कांता या फिर माया यानिकी दस में नारी सब्द का पर्यावाची चैन करना है और पर्यावाची की जब बात आती है तब आपका उत्तर होता है कांता नारी सब्द का पर्यावाची है तो कांता है कांता है ना यानि तीन नमबर सी नमबर आपका सही है पर्यावाची में बहुत प्रेक्टिस कर करनी पढ़ती है कांता आपका सही हो जाएगा ऐसी है ठीक है नेक्स्ट अबर थोड़े ही काम करेगा बाग कैसा है निश्यद्परक सरचना है इसकी बिनम्रता सूचक सरचना है विधी सूचक सरचना है या फिर कारण कार संबंद सरचना है अब थोड़े ही काम करेगा कैसी सरचना है इसकी इसमें क्या बोद करवाया गया वो चीछे करनी प्रश्न किरमा के ग्यारा में तो बताएं ऐसे हम तिवारी जी अब थोड़ी ही काम करेगा यानि कि इसमें आपका सही उत्तर होगा कौन सा निसेद परक सरचना है इसमें है ना निसेद परक अब थोड़ी ही काम करेगा यानि कि नहीं काम करेगा एक नम्मर आपका सही होगा इसमें कारण कारण नहीं है निसेद परक अब वह थोड़े ही काम करेगा निसेद परक सरचना है वह काम नहीं करेगा थोड़े ही काम करेगा यानि कि नहीं करेगा एक कहा गया है अगर आपको इसको सब्दिकी लायव और अब वह थोड़े ही काम क करेगा अब नहीं करेगा मतलब इसकार्थ है ना इसका जो सरचना है इसकार्थ है वो नहीं करेगा ही निकल रहा यानि एक नंबर आपका सही होगा निसेद प्रक्सरचना ठीक है अब आपको बताना बारेली बोली किस जंजाती है समूसे संबन देते वारेली बारेली यानि की बारा भील जंजाती से कोरकू से गौंड से या फिर बैगा से कौन सी जंजाती से सम्मंदत है बारेली बोली और बारेली बोली है भील से ये बारेली बोली भील जंजाती से सम्मंदत है और ये मद्द प्रदेश की सबसे बड़ी जंजाती है ठीक है बारसू पर जापती जी भील जन जाती ये मद्दब्र देश की सबसे बड़ी जन जाती है और बौरेली इसकी क्या है बोली मान जाती है इसी की भील जन जाती की ठीके बहादूर सब्द कैसा है तत्सम है बिदेशी है तदबाओ है या फिर देशज है प्रश्न किरमां के तेरा में बहादुर सब्द बताना है सरीता जी कीरतन कलेश जी बहादुर सब्द में क्या है तत्सम है तदवाओ है या फिर देशज है तो यह बहादुर आपका बाने जाएगा बहादुर बिदेशी सब्द है बहादुर बहादुर कैसा है बिदेशी बह बहादुर बिदेश गया है तो यह बिदेशी माना जाता है बिदेशी बहादुर बिदेशी next है महर्सी में कौन सी संदी है महर्सी यानि की 14 का आंसर और आपका सही आंसर होगा क्या हो जाएगा महाधन रिसी यानि की आके बाद क्या आ रहा है री आ रहा है आके बाद री तो आपकी कौन सी संदी हो जाएगी गोन स्वर संदी है ना गोन यानि की आपका एक नंबर है वो बिलको सही हो जाएगा गोन स्वर संदी ठीके महर्सी में गोन स्वर यानि एक नंबर आपका सही होगा महा धन रिसी बराबर महर सी और आ आ आ रहा है यहाँ पर आ पिलस रिसी है ना यह अगर आता है तो आपका गुर्ण स्वर संदी हो जाती है यह नमबर सही है नेक्ड आपको बताना 14 सितंबर 1949 में भारत की संबिधान सबाधवारा हिंडी को मानता दी गई संबिधान सबाधवारा तो किस रूप में दी गई बेभासा के रूप में मानक भासा के रूप में राष्ट्र भासा के रूप में या फिर राज भासा के रूप में किस रूप में ये मानता दी गई साथी हो प्रश्ने किरमांग 15 में हम लोग पढ़ते ना कि अनुच्छे 343 के तहट संबिधान में जो है हमारी हिंदी भासा को राज भासा बनाया गया है ना तब आपका यहां पर उत्तर होगा राज भासा अब बहुत सारे लोग तीन क्या बता रहे तीन नहीं होगा इसका राष्ट भासा नहीं राज भासा राज भासा के रूप में यानि कि आपका जो डी नंबर है डी नंबर वो सही हो जाएगा सीमा कुमारी है ना पारो कु सुभाह जी, चार नमबर बिलकुँ सही है, सीता जी, है ना सरीता जी, अभिसेख जी, ये राज भासा के रूप में मानता मिलीती, ना की राश्ट भासा के रूप में, अब ये राश्ट भासा नहीं लगाना, है ना, ये राज भासा, ठीक है, चार नमबर सही होगा, हमारे भ जरूर चले कि हिंदी को राष्ट भासा बनाया जाए है ना उसके बाद उसका विरोध भी हुआ ठीक है तो यह राज भासा है अपनी हिंदी ठीक है चार नम्मर आपका सही होगा फिर आपको बताना भोपाल से प्रकासित पत्रिका का नाम क्या है सोला का उत्तर आहा प्रश्ण किरमांग सोला में आपको बोपाल से प्रकासित पत्रिका का नाम बताने के लिए बोला गया और आपने बताया अहा जिंदिगी बोपाल में क्या जिंदिगी है अहा जिंदिगी बोपाल में क्या जिंदिगी है अहा जिंदिगी निकलती थी कहां से बोपाल से अस नमबर अहा जिन्दिगी आर के बर्मा ठीके बिलोम सब्द योगमकच नहीं है बताना कौन सा नहीं है प्यूस कालकूट रथी विरत बिचोब्द प्रिसांत नायक अधिनायक ये बिलोम पढ़ा करो आप घर में इसका अभ्यास किया करो जब भी आपको टाइम मिलता है आप सब्द पढ़ो परियाबाची सब्द पढ़ो अब जितना इनको पढ़ोगी जितनी जादा प्रैक्टिस करोगे ये बिलोम और परियाबाची उतनी चीजें आपको इस मेमोरी में बैठती जाएंगी उतनी अच्छे से बनेंगी ये बिलोम इनको तो पढ़ना ही पढ़ता ह होता डी नंबर आपका सही हो जागा डी नंबर ठीक है प्यूस का काल कूट बिलको सही है रती का ब्रत बिलको सही है बिछुब्द का प्रसांत भी सही है लेकिन नायक का अधी आएक नहीं होता ठीक है यानि चार नमबर आपका सही हो जाएगा चार नमबर डी नमबर सपना जी बिलकुँ सही है नेक्ट आपको बताना है निम्ण में से सुद्ध बाग कौन सा है तुम तो अबस्ते ही जाओगे चरका कातना चाहिए यह कभीता अनेक भाव प्रगट करती है या फिर मुझसे यह काम शंभव नहीं हो शकता तो आपको बताना है कि इसमें तुम तो अबस्ते ही जाओगे यह आपको चैन करना है कौन सा सुद्ध हो जाएगा चार विकल्पें चार में से चैन करना है और आपने चैन किया है कि एकभीता अनेक भाव प्रगट करती है एकभीता अनेक भाव प्रगट करती है चरका कातना चाहिए चरकानी कातना चाहिए तुम तो अबस्ते ही जाओगे है ना अबस्ते ही नहीं आना ते हैं अबस्ते जा होगे है ना एक अभीता नेक पहाव परिकट करती है यह आपका सही होगा मुझसे एकाम संभाव नहीं हो सकता है ना तो याद रख लिना और अंगला आपको है दोस्तों निम्ले लेकित में से सुद्ध बाक का चैन करना है यहां पर सुद्ध बाक कौन सा है आपने वो गाना स होता है खल नायक नायक नहीं खल नायक हो में और यहां पर वो ही पूचा गया था और सुद्ध सब्ध यहां पर आपने बताया बिभीस ही क्या है ना प्रणाम नहीं लिखा जाता पुझ्य ऐसा नहीं लिखा जाता पुर्वी नहीं लिखा जाता तो बिभीस क्या यानी चा चाय कौफी ऑपेक्षा अपेक्षा अंते अंते और वीस का अंसर आपका सही होगा क्या होगा समुझ चारत भिनार तक सब्द युग में नहीं है तो चाय कॉफी चाय कॉफी यह समुझ चारत भिनार तक तो नहीं लग रहा यानि टू नमबर चाय कॉफी आपकर दिल्कों सही है कि अडियल सब्द में कौन सा प्रत्य है अडियल सब्द में हमें प्रत्य का चैन करना है यल है ला है या फिर यल है तो चार भिकल्पें और अडियल में हमें चैन करना है कि प्रत्य कौन सा है तब आप चार बिकलब में ऐसे बताएंगे और साथ यो आपको पता है कि जो प्रत्ये हैं विस सब्ड के अन्त में लग करके क्या लाते हैं उन में परिबर्तन अर्त में परिबर्तन लाते हैं और यहाँ पर आपसे अड़ियल पूचा गया और अडियल में आपका हो जाएगा ईल प्रत्य यानि चार नमबर आपका बिलकुल सही हो जाता है चार जो आपने बताया है वो बिलकुल सही है ठीक है पिर नेक्स पुच्ज क सुचक बाग कहे या पिर कारण कारबूदक सरचना है इन में से चार में से आपने चैन किया प्रश्न किरमांक टू में कि सर कुछ है जो बराबर मुझे यहां खीच रहा है यहां कहां यहां कहां आप करो कहां तो कहां कोई इस्थान तो होगा यानि कि यह क्या हो जाएगा आपका प्रश्न किरमांक टू में आसु जी गुणबाल दीनु जी प्रश्न किरमांग टू में यहां कीच रहा है मतलब एक क्या है किसी इस्थान की बात कर रहा है यहां आपने कहा कहां तो कहां कोई इस्थान होगा बोले यहां इस इस्थान पर ठीक है इस इस्थान पर तो इस्थान बुदक सरचना है ठीक है एक नमबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा एक नमबर ठीक है फिर बढ़ जाते अंगले question की और अनूसरण में कौनसी संदी है दोस्तो अनूसरण आयादी स्वर संदी है यान स्वर संदी है बेंजन है या फिर बिसर्ग संदी है तो यहाँ पर आपको चैन करना है अनूसरण में कौनसी संदी हो जाएगी और आपने बिल्कु सही चैन किया है कि सर इसमें यान संदी तो है नहीं आयादी तो है नहीं क्योंकि स्वर के बाद कोई स्वर आनी रहा है ना बिसर्ग है नहीं तो कौनसी है फिर बेंजन संदी है बेंजन संदी यानि तीन नमबर आपका सही हो जाएगा इसमें ठीक है अनूसरण में जो संदी है वो बेंजन संदी तीन नंबर सी नंबर आपका बिल्कु सही होगा बिसर्ग नहीं होगी इसमें सी आपका बिल्कु सही होगा ठीक है क्रस का बिलोम क्या होगा क्रस क्रस बताना है दोस्तों समीचीन पीन विसालता या फिर पतला यानि कि प्रश्न किरमांग चार में हमें चेन करना है और क्रस बताना है कि क्रस का बिलोम क्या है चेन करेंगे फटाक से और उत्तर बताएंगे सभी लोग और आपने चैन कर लिया कि सर जो क्रेस का बिलोम है वो क्रेस का बिलोम आपका पीन है पीन क्रेस का पीन पीन यानि टू नमबर टू नमबर आपका यहां पर बिल्कु सही हो जाएगा क्रेस का पीन है ना पीन यानि टू नमबर ठीक है अब दोस्तों हमें बताना है उठा रखना मुहावरे का आज से क्या है उठा रखना छोड रखना कसर रखना बाकी रखना या फिर उक्तिस भी उठा रखना अपन बोलते ना कोई भी चीज को थोड़ा सा उठा रखना जैसे यह है टेप और इसमें ऐसे है थोड़ा सा उठा वो क्या हो जाएगा छोड के रखना कसर रखना बाकी रखना अलग-अलग जगएपर अलग-अलग बोलग जाता है तो यह उक्तिस अभी आपका 4 नंबर बिल्कुस सई हो जाएगा ठीक है 4 नंबर फिर अंगला कॉस्चन है आपको बताना है दोस्टो status tcn status tcn का हिंदी पारिवास एक सब्द कौन सा है सांक की विद कहेंगे इसे अंकक कहेंगे अंक सास्त्री कहेंगे या फिर अंकेचक कहेंगे यानि की 6 नंबर में 6 में आपको चेन करना है उत्तर आपका क्या होगा और आपने बिल्कुस सही चैन किया है कि इसे कहते हैं सांक की बिद है ना सांक की बिद यानि कि आपका जो एक नमबर है वो बिल्कुस सही हो जाएगा एक नमबर ठीक है फिर बढ़ जाते हैं दोस्तों अंगले कॉस्चन के ओर दोदबाले से कहो कि 20 लीटर दोद तुरंट ले आए तो यह कैसा है आज्यासूचक है या फिर एकच्छासूचक है विधान बाचक है या फिर संकेतार तक है कैसा बाक माना जाएगा इसमें आपको चैन करना है साथियो कि यह दोदबाले से कहो कि 20 लीटर दूद तुरंत ले आए ये कैसा है ये आग्या सूचक एक नम्मर आपका सही होगा आग्या सूचक ठीक है आग्या सूचक बाख होगा फिर है केरा केसे पात बहराने सिरसेस के पंक्ती में कौन सा लंकार है अलंकार आपने पड़े हैं और आपको बताना है केरा केसे पात बहराने सिरसेस के अन्योक्ती अलंकार सहोक्ती सिलेसलंकार या फिर अतीसयोक्ती अलंकार इसमें प्रश्न किरमांक आठ में जो आपने चैन किया है वो चैन किया है क्या अती सयोक्ती यानि चार नमबर आपका अती सयोक्ती अलंकार केरा के से पात बहराने सिर सेस के इसमें आपका अती सयोक्ती अलंकार हो जाएगा यानि चार नमबर सही हो जाएगा अरविंद्र जी ठीक है अरविंद्र पाटिदार प्रीती जी फिर अंगला कोश्चन आपका है नांग सब्द का अर्थ नहीं है तो नांग का अर्थ क्या नहीं होता हाती परबत सिव या फिर बादल यानि की प्रस्ने किरमांक नो है और ना नांग सब्द का अर्थ क्या नहीं है क्या नहीं होता बोले सर नांग मतलब हाती तो होता है होता है परबत भी होता है बादल भी होता है स्यो भी होता है तो कौन सा नहीं होता कौन सा नहीं होता फिर प्रस्ने किरमांक 9 में और आपने चैन कर लिया कि सर स्यो नहीं होता अदल को कहते हैं लेकिन स्यो को नाग नहीं कहते हैं इसका अर्थ नाग नहीं होगा यानि कि आपका जो सी नंबर है सी नंबर वो सही होगा स्यो को नाग नहीं कहते या स्यो का अर्थ नाग नहीं होगा और तीन नंबर आपका बिलको सही है खेत सब्द कैसा है खेत अपन खेत जाते हैं दोस्तों खेत और एक होता है छेत्र अब आपको बताना है कि खेत सब्द कैसा है संकर है तत्सम है तदभाव है या फिर देशज है ये तदभाव तत्सम देशज ये पूछे जाते हैं और अपन टॉपिक बाई जद्धियन कहां पर कर रहे हैं सेल्प स्टेडी किला से इसमेर आत्री आठ बजे है ना और खेत सब्द का जो अर्थ होता है वो क्या होता है सातियो वो क्या होता है ये खेत सब्द है बताना है कैसा है तो बोले तत्सम तो इसका छेत्र होता है तो ये तदभाव है आपका तदभाव यानि तीन नमबर ममताची सी नमबर आपका बिल्कु सही है तदबाव ठीके सारंग सब्द का परयाब आची क्या है सारंग चातक सेहं कोयल या फिर उक्तसभी सारंग का परयाब आची बताना है प्रस्ण किरमांक 11 में और आपको चेन करना है और दोस्तो सारंग सब्द का परयाब आची होता है वो होता है उक्तसभी कोयल शह और चातक ये सबी सारंग के परयाब आची होते हैं और डी नमबर जो आपने बताया डी नमबर उक्तसभी ये बिल्कु सही है डी ठीके डी आपका सही हो जाएगा फिर चतरपुर जिले में ब पी का अन मैप होता है इस प्रकार से ना ऐसे ऐसे करके ऐसे और यह जो छेत्र होता है यह वाला यहाँ पर यह जो छेत्र है दिगू समास, कर्म धाराई, या पिर द्वंद समास या था समास तो यथा यहाँ पर जो यथा लगा यह अब्याई यानि कि जहाँ पर प्रिथम पद अब्याई हो बहाँ पर आपका अब्याई भाव समास होता है और कल अपनने समास का भी अध्यन किया था यह ना और यहां पर आपका अब्वेई भाव समास बिलको सही हो जाएगा प्रश्निक्रमांग एक का प्रश्निक्रमांग 13 का एक नमबर ठीक है एक नमबर आपका बिलको सही है अब बेई भाव समास भावानी प्रसाद मिस्र की कृती कौन सी है दोस्तों भावानी प्रसाद मिस्र इनकी कृती का नाम बताना है इस चार कृती हैं सूरच का बया है अपलक गीत फरोस या फिर मगद यानिकी प्रश्निक्रमांग एक में भावानी प्रसाद मिस्र की बताना ह और हम क्या करते हैं बोली सर हम भबानी के गीत गाते हैं हम भबानी के गीत गाते हैं तो देखो जरा ओक्सन में कहां आरा गीत तो गीत फरोस गीत आगया बोली सर गीत तो गीत फरोस और हम भबानी के गीत गाते हैं तो ये गीत फरोस आपकी भबानी प्रसाद मिस्तरी जी की ह हो जाएगी गीत फरोस यानि तीन नंबर सी नंबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा है ना और नेक्स्ट आपको बताना मद्द प्रदेश से प्रकासित साहित पत्रिका नहीं साहित पत्रिका है है बतानी तो कौनसी है दस्तक साहित त्रबेणी नवलेखन या फिर तुलिसी मा प्रदेश से प्रकासित है यानि कि प्रश्न किरमा का आपका पंदरा का चैन आपको करना है तो पंदरा का क्या हो जाएगा दीपक जी आपने बिल्कु सही चैन किया है कि तुलिसी मानस भारती है ना चित्रकूट के घाट पर भाई संतन की भीड और तुलिसी दास चंदन तलक देतर अगबीर ये तुलिसी मानस भारती और तुलिसी समारोह मनाया जाता है कहां पर चित्रकूट में चित्रकूट है ना चित्रकूट इसको याद रखेंगे और मद्द प्रदेश से प्रकासित पत्री का है ये तुलिसी मानस भारती है ना मगी ही बोली आती है तो कि किस के अंत्रगत आती है ? आपको चैन करना है مग ही बोड़ी बतानी है और आपको मैंने कई बार बताया है तब आपका बिलकुण सही आंसर होगा बुली सरी जो मग ही हैं यह आती है आपकी किस के अंत्रगत ? बेहारी हिंदी के अंत्रगत बेहारी हिंदी का जो उदभा हुआ वो मागदी अपवरंच से हुआ किस से हुआ मागदी अपवरंच से बेहारी पूर्भी हिंदी इसका हुआ किस से अर्द मागदी से अर्द मागदी से कौनसी निकली आपकी निकली पूर्भी हिंदी राजस् हिंदी की यानि टू नमबर आपका सही हो जाएगा ठीके बिलोम सब्द योग में नहीं है तो कौनसा नहीं है पाताल अंबर अनित नस्वर छणेक सास्वत या फिर कडा मिर्दुल यानि की बिलोम सब्द योग में कौनसा है है बताना है पाताल का अंबर अनित का नहीं है और आपने चैन किया कि सर बिलौम सब्दी की बात आती है तो पाताल अंबर हैना अपने बोलते हैं आकास पाताल एक कर दिया अनित नस्वर और यहाँपर आपका बिलकुँ सही होगा अनित का नस्वर यह नहीं है यानि टू नमबर आपका सही होगा टू नमबर ठीक है बी नमबर आपका बिलकुस सही है छणक का सासो सही है कला का मिरदोल चाही है लेकिन अनत्य का नस्वर नहीं है ठीक है तो बी जिनों ने बताया उनका अंसर बिलकुस सही है फिर आपसे पूछा जाता है कि सुद्ध बा का चैन करना है कौनसा होगा सुथ अतिती को उबाल कर अतिती को ही उबाल दो बुलिसर अतिती को उबालना है तो मैंने कहा नहीं नहीं रहन दो इसको गलत कर दो किके अतिती को नहीं उबालना मेरे को बाजार जाना है ये क्या सही है सीला के पास एक ही साड़ी है मैंने थेले म में सेव निकाला मैंने थेले में सेव निकाला ये भी आपका गलत है अब मेरे को बाजार जाना है उसीला के पास एक ही साड़ी है इन में से 50-50 की लाइप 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 लाइन आपके पास पहुंच जाती है और यहां पर आपका बिल्कुस सही आंसर होता है कि सीला के पास एक ही साड़ी है मेरे को नहीं होता यहां पर मुझे बाजार जाना है मुझे बाजार जाना है अब का साही होगा ठीक है तो ुझी नमबर जिनने बता है उनका अंसर बिल्कु साही है सुद्ध बाग का चैन करना है जा माता, छमा, चर्मोद करस जियो तसना तो सुद्ध का चैन करें बोली सर ये छमा छमा तो ये है नहीं सुद्ध जो तसना भी सुद्ध नहीं है दो तो मैंने काट दी आपके अब दो मैंसे आपको चैन करना है 50-50 में सरीता जी, दीनू जी संजय जी, उत्तर क्या होगा 19 का बोली सर, इसमें सही उत्तर जो आपका हो जाएगा, वो जामाता सही होगा, जामाता एक नमबर ठीके, जामाता आपका बिलकुस सही है, ठीके यानि कि आपका एक नमबर बिलकुस सही हो जाएगा ठीके, फिर अंगला कोस्चन आपको बताना है दोस्तों प्रस्ण किरमां के 20 में 20 का उत्तर क्या होगा भिनार तक सब्द योग में कौन सा नहीं है और आपने चैन किया है समुझ चारत भिनार तक सब्द योग में और सब्द योग में नहीं है बताना था तो नहीं है तो कौन सा नहीं है कौन सा नहीं है बोले सर समुझ चारत भिनार तक योग योग जो है योग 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 ये तो बिलकुल सैम है कि समुझ चारत भिनार तक नहीं होगा है ना तो आपका राइट आंसर क्या होगा आपने बताया योग योग यानी C नमबर आपका बिलकुल सही C नमब गलत हो गया, ये ऐसा, ठीक है? चरमुत कर से, so, ठीक है, तो इसको सुदा लेना, योग योग आपका बिल्को सई हो जाएगा, ठीक है? फिर अंगला देखते हैं, रस खान है, रस खान भक्ती कालीन कभी है, कुल परमपरासि क्रशन भक्त है, महा कभी हैं या फिर उक्तसभी रस्खान बताना है कैसे कभी माने जाते हैं रस्खान कहा जाता है कि जो रामचरित मानस तुल्चीदास जी ने लिखी है अबदी भासा में वो दोस्तों तुल्चीदास जी ने जो लिखी है अबदी भासा में पंद्रा सो चोहतर इसी भी में यानि कि 1600 संबत 1631 में इन्होंने लिखी थी और ये जो रामचरित माना से सबसे पहले तुल्चिदास ने इनी को सुनाई थी रस्खान को है ना और रस्खान कैसे माने जाते हैं अब तुल्चिदास का संबंध है तो ये क्या माने जाते कुल परंपरा से क्रश्नभक्त महा कभ तो ये दोस्तो भक्तिकालीन कभी है भक्तिकालीन है ना अब तुल्चिदास के समय के हैं मतलब तुल्चिदास भक्तिकाल के हैं तो रस्खान भी भक्तिकाल के भी होंगे है ना तो आपका जो एक नमबर है एक नमबर वो सही है ये भक्तिकालीन कभी है ठीके एक नमबर अं एव गोनस्वर संधी यानस्वर संधी वेंजन या फिर विसर्ग संधी यानि कि प्रश्न किरमांग 2 और 2 का चैन करना है अत एव में संधी बतानी है और आपने बिल्को सही चैन किया है प्रश्न किरमांग 3 में कि बिसर्ग संदी होगी अतह धन एव अत एव बिसर्ग संदी अतेव में आपका चार नमबर बिल्कु सही होगा ठीक है डी नमबर आपका सही हो जाएगा सिसुपाल जी अता धन एव बरावर अतेव और विसरक संदी मम्ता जी बिलकुँ सही है फिर बताना है कनक सब्द का आर्थ नहीं है नहीं कनक का आर्थ क्या नहीं होता गेहूं का आर्था, धतूरा, पलास, केसर क्या नहीं होता कनक का सब्द का आर्थ यहीं प्रश्निक्रमांक तीन में और आपने चैन किया है विल्कुल कि सर कनक कार्थ आठा तो होता है है ना धतूरा भी होता है और इन में से बताओ पलास और केसर में से कौन सा नहीं होता कौन सा नहीं होता तो बो नहीं होता दोस्तों आपका केसर केसर नहीं होता, पलास भी होता है, धतूरा भी होता है, ग्यहूं को आटा भी होता है, यानि ये तीन होते हैं, लेकिन केसर नहीं होता, यानि D नमबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा, ठीके D नमबर केसर, नेक्स्ट है आपका रिचा सब्द कैसा है, रिचा, आपने पढ़ होंगी रिगबेद की रिचाएं पड़ीना रिगबेद की रिचाएं संकर है तत्सम है तदभाव है या फिर देशज है रिचा सब्द कैसा है और आपको पता है कि ये जो रिचा सब्द है ये तत्सम माना जाएगा तत्सम बेदों की रिचाएं और टू नंबर आपका सई है रिचा है ना अधिकांज छा सब्द हो या फिर रि सब्द हो ये तत्सम सब्दों में ही प्रियोग जादा होते हैं है ना तो ये जहां आपको ये प्रियोग देख जाए मतलब वो तत्सम तो हो गई च्छा और री तो तत्तम सही है अंगारों पर लोटना मोहावरे का आस्थ क्या है प्रश्ण किरमांग पांच में अंगारों पर लोटना मोहावरे का अपने कारेयों से किसी को जलाना क्रोध या इस्तिया से जलना चुनोती पूर्ण कार करना असंभव को संभव करना तो अंगारों पर लोटना इस मोहावरे का आस्थ क्या हो जाता है प्रश्न किरमांग 5 में क्या हो जाता है और आपने बिल्कुश सही चैन किया है क्रोध या इस्वर से इडसिया से जलना अंगारों पर लोटना ये आपका two number बिलकु सही है two number आपने बिलकु राइट अंसर two number का बताया है ठीक है very good और अंगला question है दोस्तों आपका कल कानन कुंडल मूर पखा और और पे बनमाल बिराजती है इसमें कौन सा लंकार है कल कानन कुंडल मूर पखा और पे बनमाल बिराजती है कौन सा लंकार हो जाएगा इसमें कौन सा हो जाएगा अनुप्रास सिलेस यमाक या फिर बीपसा तो आपने बताया कि सर इसमें का का की बार बार आबरती हो रही है यानि कि आपका अनुप्रास लंकार एक नमबर बिलकु सही हो जाएगा एक नमबर ठीक है काका की आबरिती हो बहा पर आपका नुप्रा सलंकार हो जाता है ठीके काका की आबरिती होई और आपने बिलकुश सही अनुप्रा सलंकार लगाया एक नंबर नेक्ट है रीता रीबा की अभियांत्र की महा विद्यालाय में पढ़ती है बाक कैसा है रीता रीबा की अभियांत्र की महा विद्यालाय में पढ़ती है आग्या सूचक बाक है एक्छा है विधान सूचक या संकेत आर्थक है कैसा बाक माना जाएगा इसमें भगत सिंग जी बिक्रम जी, संजय जी, प्रश्निक्रमांग एक में, रीता रीबा कि अभियांत्र की महा विध्याला में पढ़ती है, यह बाक कैसा है? और आपने चैन किया है कि सर रीता अभियांतर की मुध्याला में बढ़ती है तो यह आपका बिधी बाचक हो जाएगा बिधान बाचक हो जाएगी तीन नमर आपका बिलको सही हो जाएगा यहाँ पर हमें कोई आग्या नहीं लग रही यहाँ पर कोई एक्छा बाचक नहीं लग रही यहाँ पर कोई संकेत नहीं दिया गया तो बिधान बाचक यानि की तीन नमबर तो आपका होई जाएगा बिधान बाचक रीता, रीबा की अभियांत्री की महाविध्याले में पढ़ती है यह आपका विधी बाचक या विधान बाचक हो जाएगा ठीके तो आपका तीन नमबर बिलकुँ सही है C नमबर आग्या सूचक तो है नहीं आग्या तो कोई दी नहीं जा रही यहां पर है ना नेक्स्ट आपको बताने नील गाय पद में कौन से समास है? नील गाय पद में और विशेस का जहां संबंद होता है बहाँ पर कौन सा हो जाता है कर्मधाराय समास यानि कि प्रतम पद दुतिय पद की विशेसता बता रहा है तो नील गाय में आपका कर्मधाराय समास, नीली है जो गाय ठीक है, सी नंबर आपका बिलकु सही होगा आप किस तरफ जा रहे हैं बाग कैसा है प्रश्न किरमांकर 9 में आप किस तरफ जा रहे हैं किस तरफ यानि कि कोई दिशा बताईए बुलिसर में इस तरफ जा रहा हूँ इस तरफ तो आपने देखा तो यह तो दिशा हो रही है उत्तर दिशा हो गई बोले इस तरफ जा रहे नेक्स्ट है अनुपपुर जिले में कौन सी बोली बोली आती है अनुपपुर बताना दोस्तों और आपको पता है कि यह जो होते हैं आपके यह यहाँ पर अनुपपुर जिला है यह ना और यह जो छेत्र है यह पूरा यह चेत्र कहलाता है कौन सा बगेल खंड का पठार बगेल खंड में तो यहां पर निमाड़ी बोली नहीं बोली आएगी बंदेड़ी बी नहीं माल भी नहीं तो कौन सी बगेली बगेली यादी ओच hippie अनूपर जले में बोली जाती है। ठीक है तो याद रखना नेक्स्ट आपको बताना है दोस्तो आरबी ट्रेटर का हिंदी परिभास एक सब्द क्या है केंद्रक मद्यस्त संधारक या फिर नाभेक यानि प्रस्ण किरमां के ग्यारा और आपने चैन किया है कि आरबी ट्रेटर मतलब होता है मद्यस्त मद्यस्त यानि की टू नंबर है ना अपने बोलते ना आप आरबी ट्रेटर बन जाओ यानि की आप मेरे उरुस्की क्या बन जाओ मद्यस्त बन जाओ मद्यस्त है ना मद्यस्त ता कर दो तो यानि टू नंब प्रिती जी ठीके नेक्स्ट आपको बता रंगीला सब्द में कौन सा प्रत्य रंगीला अब प्रत्य तो आप से पूछा जाता है इसलिए प्रत्य को घोल करके पीलो गोट करके पीले है ना और प्रत्य को अच्छे से याद रखना है आप से पूछा जाता है कौन सा प्रत्य क तिरिया के साथ नहीं लगता ये चीज याद करनी है प्रत्य कितने होते हैं कौन-कौन से होते हैं ये चीज भी याद रखनी है आपको जब आप पढ़ोगे तो प्रत्य भी आपको समझ में आने लगी कि अधिकांस लोग समझ जाते हैं है ना कि सर इसमें कौन सा है इला प्रत अब गंगा के परियाबाची हमेशा पूचे जाते हैं गंगा के पूचे जाते हैं अब सतरक रहना नदी यानि की पूरी नदियां आती है नदी के परियाबाची और गंगा के परियाबाची नई तो नदी का परियाबाची पूचा और आप लगा दो गंगा के परियाबाची बोले सर गंगा भी तो नदी है गंगा नदी है लेकिन नदी को और क्या कहा जाता है वो अलग है गंगा को और क्या कहा जाता है वो अलग है तो इसलिए परियाबाची में भी आपको भेद से पढ़ना है अच्छे से पढ़ना है ठीके ये गंगा का परियाबाची बताना है त तो इसे दोस्तों क्या कहा जाता है गंगा को गंगा को कहा जाता है जानवी जानवी यानि तीन नमबर ठीके सी नमबर गंगा का जो परियाबाची होता है वो जानवी होता है लेकिन नदी का परियाबाची यह जान भी नहीं होता हम पढ़ते ना कि सरीता नदी का रखेंगे अब अंगला कोस्चन देखो हिरास का बिलॉम क्या होगा हिरास अपन बोलते ना कि हिरास हो गया हिरास हिरास प्रेना विकास रोधन या फिर ब्यंग यानि कि हिरास का बिलॉम सब्द कौन सा है और आपको पता है कि यह जो होगा हिरास का बिलॉम बताना है है ना हिरास का बिलॉम बिकास हिरास का बिलॉम बताना था पर्याबाची नहीं बताना था हिरास का बिकास होगा बिकास हिरास हो रहा है किसी का पतन हो रहा है और किसी का बिकास हो रहा है तो हिरास का भोगा बिकास रचना जी विल्कु सही हिरास का बिकास ठीक है नेक्स्ट बताना आप मद्द प्रदेश से प्रकासे साहित्यक पत्रिका कौन सी है मद्द प्रदेश से प्रकासे इस साहित्यक पत्रिका पूरी में एक साथ लियाओंगा आपको जितनी भी पत्रिकाइं पोछी गई है अभी तक है ना वो पूरी पत्रिकाइं आपको एक साथ लेाऊँगा और आपको याद भी करवा दूँगा ट्रेक से है ना और यहाँ पर मद्द्रदेश से प्रकासे साहित्यक पत्रिका बतानी है तो इस साहित्यक पत्रिका है दोस्तो इसुरी एक इसुरी की फागें आपने सुनी होंगी मद्द्प्रदेश में इसुरी की फागें फागें होती इनकी फागें इसुरी की फागें और मद्द्प्रदेश से प्रकासे साहत एक पत्री का है इसुरी कौनसी है इसुरी यानि चार नंबर चार नंबर बिलकुश सही ह ठीक है कुल्दी प्यादव जी लखन जी फिर बताना हर्यान भी बोली आती है तो किसके अंतरगत आती है प्रश्न किरमांग सोला में पूर्वी हिंदी के अंतरगत बिहारी हिंदी के अंतरगत राजिस्तानी हिंदी के अंतरगत या पस्चमी हिंदी के अंतरगत किसके अब हर्यान भी और हरी को क्या कहा जाता है बांगरू भी कहा जाता है बांगरू क्या कहा जाता है इसे बांगरू हर्यान भी को बांगरू भी कहा जाता है और हर्यान भी जो है यह आपकी किसकी माने जाती है पस्चमी हिंदी की पस्चमी हिंदी पस्चमी यानि डी नमबर बाच बोडियां है पस्चिमी हिंदी की खड़ी ब्रज भासा बुंदेली कन्योजी और हर्यान भी यह पांच माने जाती हैं पस्चिमी हिंदी की ठीक है इनको याद रखेंगे ये गलत नहीं होनी चाहिए बिलॉम सब्द योग में नहीं है तो कौन सा नहीं है गरस्त का मौक हैना अग्ग का यग्ग, गौन का प्रधान, हैना करकस का मिर्दू, तो कौन सा नहीं है बिलोम सब्द, प्रश्निक रमांग 17 में बिलकुल जासमिन खान जी, रचना सिंग जी, बिक्रम जी, संगीता जी, एसम तेबारी जी, प्रश्निक रमांग 17 में आपने बिलकुल सही बताया है पुलिसर अग का होता है बिग, अग का यग नहीं होता, अग का यग नहीं होता, यानि कि आपका जो two number है, वो सही हो जाएगा, two number, ठीके, हाँ ABC भी कर दो, ABC, ABC पूर्वी हिंदी की ABC, ठीके, बिलको सही है, नेक्स्ट आपको बताना है, सुद्ध बाग कहें तो कौन सा है, इस बार लंका भारत से नहीं जीत पाएंगे, माता जी रेल गारी में आया, सतीस को दही अच्छी लगती है, चात्राओं को पढ़ना चाहिए, तो अब थोड़ा सा सब्दों कर और ब्याकन पर ध्यान देना है किस बार लंका भारत से नहीं जीत पाएंगे, गलत, माता जी रेल गारी में आया, माता जी रेल गारी में आती हैं, आया नहीं, आई, गलत, सतीस को दही अच्छी लगती है, अच्छी लगती है क्या दही, कि अच्छा लगता है, दही, अच्छा लगता है कि अच्छी लगत तो D नम्मर हमने चात्राओं को पढ़ना चाहिए, ठिक लगा दिया, ठिके D, ये 37 को दही अच्छी ये तो गलत है, प्रश्ण किरमांक 18 में, सुद्ध पूचा था सुद्ध, और सुद्ध में D साई है, अब सुद्ध बताना इसमें कौन सा है, अनिस्ट, आधीन, अभ्यास् किये, और यहाँ पर सुद्ध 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 से कौस्चन आपका आता ही है, बाक सुद्ध और सब्ध सुद्ध यहाँ से कौस्चन बनते हैं दोस्तों, और 19 का आपका अनिस्ट जो है, ये सुद्ध है, यानि कि एक नमबर आपका सही है, एक नमबर जिनोंने चैन किया है उनका अंसर बिल्कु सही अनिस्ट ठीक है अनिस्ट नेक्स्ट है और समुझ चारत भिन्नार तक सब्द योग में नहीं है तो कौन सा नहीं है बीस का उत्तर अपकार का उपकार अनल का अनल जन जन अरक का अरक तो बोले सर ये जो जन और जन है ये तो बिल्कु समान देख रहा है मतलब ये सी नंबर नहीं हो जाएगा ठीक है बीस का सी अपकार अपकार इस समुझ चारत भी है और भिन्नार तक भी है ठीक है इस्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोट्स भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि ये जो सेल्फ स्टडी किलासे से इस परकार से जब आप पिले स्टोर से करते हैं तो ये आपका वेल जो है आईकन उ एप दिखने बाला है ठीक है ये इमेज उसमें डली है ये आईकन ये लोगो उसमें डला है ठीक है अब दोस्तों इसको इंस्टॉल करना है यहां से आप इंस्टॉल करेंगे ठीक है अब इंस्टॉल करेंगे तो बहां पर आपको नंबर मांगेगा जेमेल नंबर मांगेग तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे